नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राम नरेश वर आप देख रहे हैं बुंदिल खंडी नीज दोस्तों आज हमारे साथ एक ऐसी सक्सियत है जो किसी पहचान की महताज नहीं है हमारे साथ है निवारी जला पंचया तद्यक्ष पितिनीदी और जला पंचया सदस अमेतराय जी दोस् को श्री किष्ण जनमाश्टमी की बहुत-बहुत हारदिक वधाई और सुपकामना है आपको भी बहुत-बहुत सुपकामना है आपके चैनल को भी भी है क्या प्रूग्राम धा जो आज आपके यहां पर जितने भी निवारी विधानसवागे जन्पितिनीदी है जन्पत सरपंच जलापंच या सदस और अन्य प्रितिष्ठित व्यक्ति जो आपके यहां पर आये थे लेकर तो इसमें क्या कोई चुनावी स्टंट है क्या है थुड़ा पताईए आप चुनावी स्टंट बगेरा तो कुछ भी नहीं है सिर्फ लगवग एक साल हो गया था और सभी ज तो सबसे एक दूसरे से मिलना और अपनी सुख दुख की बाते करना तो यह माध्यम होता है और आज हमारे आराद स्रीक किष्ण जी का जन्मोत सब भी है तो जन्माश्टमी के इस सुब अपसर पर हमने सोचा कि अपने सभी जला पंचायत सतस्चों के साथ अपने सभी जन् सभार भी निकल जाएगा सिर्फ पस्तिवार को सबके साथ मिलवाट के मनाया है जैसा कि 2023 में अभी सभराश्चिंग की सरकार है और कुछी महीनों बाद चुनाओं है तो चुनाओं के लिए कर कि आपकी क्या तैयार की चुनाओं को लेकर के तैयार है हम तो सदेब चुनाओ आए ना आए एक से रहते हैं परिस्तिती हमेशा आप चेतर में देखेंगे चुनाओं को देखकर हम नहीं बदलते हमेशा चेतर में सक्क्री रहना लोगों के बीच में रहना लोगों के सुकदुख में रहना ही हमारा भाव रहता है रही बाद चुनाओं की तो ऐसा कोई मे कार है अब एक कुछ देनों पहले आपका जो कुछ कारवाई हुई है जैसे आपकी कई सर को सीछ करना तो यह क्या को राजनेत्ग व्हुप से किया अंतर द्योश्पहा हो रहता है कहीं न कहीं वह मेरे किनी काड़नें करने में खुशी मिलती है तो वह एसे कार आगे भी करते से नहीं होने वाला हूं ना मेरे रादों में कमी आई ना मेरे द्रड़क्षा सकती है जुद उसमें कोई कमी आई है और बल्कि इससे उर्जा बढ़ती है तो कहीं न कहीं जब चुनौतियां मिलती है तो तैयारियां भी चुनौतियों के हिसाब से करनी पड़ती है इसलिए इ और दो प्रत्यासी घोशेत हुए एक तो समाझवादी पारटी से दीप नाना नियादब और बिएस्पी से अब जैब सिप्स ताप सिंग्राठ वर आप किया और कोई बड़ा धमा का होने वाला है निवारी विरहन सभा में अब यह सब अभी समय आने पर चीज़ें दीमिदी में पब्लिक के सामने आएंगी सभी राजने तिक दल अपने अपने प्रतियासी मैदान में उतारते हैं समाजबादी पारिटी वहुजन समाज पारिटी के प्रतियासी आएं अब कांगरेश और भारती जंता पारिटी फी अपने प्रतियासी को मैदान में लाएगी धमाका उसके बाद होगा जब प्रतियासी का चैन होगा अभी तो सब चीजें सब आपनी तैयारियों लगे हैं आप ने वारी में यह युवाज चैरा है और उन्होंने जन्म से अपनी ताकत के पर्चय दिया है उन्होंने इस पृत्वी से किस तरह से अन्याय का खात्मा किया है किस तरह से न्याय के वो साथ में खड़े हुए हैं आपने देखा होगा महाभारत में जब छक्रविउर रचा गया था और उसमें स्री किशन जी ने किस प्रिकार से अर्जुन का साथ दे कि उस चक्रव्यू को तोड़ा था ऐसे ही आज पुनी के जनमुत सब के दिन मैं अपने सभी युवा साथियों से यही कहना चाहता हूँ कि आप भी किसी से कम नहीं है आप के अंदर भी स्री किशन है आप के अंदर भी स्री राम राजा सरकार है आप किसी से कम नहीं किसी भी परिस्तिती में बस डट कर मुकाबला करना है हार नहीं माना आज मैं हूँ 26-27 वर्स की उम्र है आज आपके बीच इस परिस्तिती में हूँ सुरू सई हर परिस्तिती से लड़ा हूँ कभी किसी के सामने जुका नहीं हूँ और कुछ भी असम्वब नहीं है सब को सम्वब हुए Everything is possible, nothing is impossible इस मंदर को अपने मन में आप उतार ले और मैं विस्वास के साथ कह सकता हूँ कि आप जिस मंजल को पाना चाहेंगे जिस छेतर में जिस और जाना चाहेंगे आपको सफलता मिलेगी मेरी ऐसी सुपकाम ना है अभी आप कुछ दूनों पहले गौँ गौँ गई वहां पर रात्री विस्तराम किया तो लोगों का कैसा प्यार हो सहयूग मिला आपको, क्या लगता है अभी जो आपने की कारवाई हैं तो प्रेकर कर देंगे प्रेकर की सौब अच्छो लोगों के बीच में भाव से मिल रहा है आ रहा है जोई तो पसंद नहीं आओ लोगों हो लेकिन इंसे कोई फरक नहीं पढ़ने वाले यह किरम आगे भी निरंतर जारी रहेगा और बहुत अच्छा लगा है अपने पन का एहसास हुआ है चुकि कुछ चीजों से बीच-बीच में दूरी हो गई दी तो पुना वे याद आ गए हैं क्योंकि हम कॉने की चम्मत चांदी की कटूरी लेके तो पैदा भेह नहीं है तो अपनी पुरानी जो दिन चर रहा थी उसको रिपीट किया था आगे भ का युकत बढ़ रहा है तो उससे कहीं उनकी पदिया चुनाओं में आने वाली समय में दिक्कित प्यादा हो चाहिए जोपड़ी में बैटके खाबे से लोग उसको चाहिए दिखावा समझें लोग उसको चाहिए को समझें यह माध्यम होता है अपने लोगों के बीच में जब आप गाओं में अंतिम चोर के वेक्ति के बीच में पहुंचते हैं उसके साथ बैठते हैं तब ही तो आप उसकी समस्याओं को जान पाएंगे आप उसकी मजबूरी को उसकी ताकत को उसकी परिसानी को समझेंगे और उसकी परिसानी को हल करने का प्रयास करेंगे तो मै लोगों के बीच में पहुंचता हूँ बास्ता में लोग जो हम कह रहे हैं कि परिवर्तन आया है या सुधार हुआ है या लोग मजबूत हुए हुए नहीं हुए उनके बीच में पहुंचने से ही पता चलता है उनके बीच में पहुंचकर कही ना कई उनको भी बहुत खुसी म तो यह कई सारे माध्यम रहते हैं अब लोग परिशान हो दाविदार परिशान हो कौन परिशान हो मुझे किसी से कोई परिशानी नहीं है मैं अपना काम करता रहता हूं हाती अपनी चाल मस्ती के साथ चलता रहता है और लोग अपनी पृतिकरिया है किस प्रकार से व्यक्त कर पुलिस चेकिंग में रूख लीथ दुचार पॉंच पॉज्ज चुड़ा लीथ चलन काट दीथ इस पर आपका क्या काइना है देखिए चेकिंग आपने जो कहा है बहुत सिकायते हैं चेकिंग की हम भी कई सारे लोगों की मदद करते हैं समझायश अपने लोगों को भी देत चेकिंग अच्छा मात हैं होना भी चाहिए लेकिंग को व्यापार ना बनाए और ना बनने ने इसकी लिए हम कटीवद्य हम प्रयास करेंगे जहां सकायध मिलती है तो हम कारवाई भी कराते हैं आप नेवाडी की जनता को कुछ संदेश देने की आवश्यक्ता है नहीं नह रही है जो भी गटना करम घटे हैं वह क्यों घट रहे हैं किसके इसारे पे घट रहे हैं यह क्या हो रहा है उस अभ जानती निवाडी की जनता समझती है और हमेशा मैं इतना ही कहूंगा चाहे निवारी की जनता हो या कहीं की भी जनता हो सच के साथ सचाई के साथ और अच्छे के साथ हमेशा खड़ी जिसके साथ दूसरों ने अन्याय करना चाहा परिसान करना चाहा हमेशा जनता ने उसका ही साथ दिया है जनता ने कभी अन्याय करने वाले कि अभी आपका इकारी क्रेम था इसमें लगभग कितने प्रितिसाथ या माने मतलब वद्धान सभासी जणपेती नहीं दिया आए थी लगभग मतलब कितने आय कितने नहीं आए हमाई जिलापंचायत के तो लगवख सभी सदस थे एक दो लेख बाहर है कोई कोटा है तो कोई वोपाल है पूरी जिलापंचायत थी सभी जनपत पंचायत के भी लगवख-लगवख सदस थे पारसद गड़ भी तीनों नगर परशद होतों से थे सब लोग आए तमाम हमारे 80-85 परशद सरपंच आ HERE बाइस नेर सब्मार परशद पूर्व सरपंच भी जनपत 6-9 इसी को भी बलाय और सब आय आए अच्छा लगा सब से मिलके दुः चेत्र के बीच में लोगों के बीच में रहते हैं जनता के बीच करते हैं कि अगर आपको भाजबास ही टेकट मिलता है तो आप बीकास का मुद्ध की प्रबल रहा है इसमें तिककित की पायटी ते करेंगी क्या करना है चुनाओं में पढ़ण अच्छे आएंगे ये आप भी समझते हैं जनता भी समझती है आसरवाद जनता का सब अच्छा होगा हमारे बुंदिल खंडी न्यूज चैनल पर बात करने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद मैं हूं राम नरेस और आप देख अपनों को देखने के लिए देखते रहे हैं बुंदिल खंडी न्यूज नमस्कार